सासरेकाल दुसीं वेक रहे ओ पंजाब मेल त्टीवी मैं हैं संजीवि श्खना इमिर्षन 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 डॉनल्ड ट्रंप टे कमला है रिस दे विचार के ने इमिर्षन लाहन के दोवाधे जवाब केने इमिर्षन दे सवाला दे उत्थे दे पब्लिक दा रिस्पॉंस की है उनना दे जवाबादे उठते तमाम सिलसला चलता पे है क्योंके इलेक्शन्स चल दियां पर याने दो हजार जौवेदियां निवंबर फाइव इंपोर्टन डेटा नोट करके रखियो इंडिया इंटरनेशनल गालेया दुनिया दे वक वक देशां ने वेच बैठे लोग सारे दे सारे अपने अपने पॉइंट ओव व्यू दे नाल वेख दे पहने अमेरिका दे इलेक्शन् अपा रोज इलेक्शन्स दिकाल करते हैं रोज फर रोज निकल दा कियां सियाने कहें देने गल बद कर दे रहो मदाणी पाई रखो रिड की जाओ कदी ना कदी ते मखण निकलूगा फिर मिलके खामांगे सो गल ए है मक हने वाली के मक्खण कदन तो पहला मदाणी नूँ कई रेड के देने पैंए बाहरे बहुत चरा जाएं ट्रॉंट डिक्टेटर्शिप च ओंदे ने वड़े वड़े होना है डैमोक्रेसी तो डिक्टेटर्शिप वाल जाना है एक लॉबी है जो अमेरिका नो चलाँ दी पई है और उस लॉबी दे अग्गे चेरे ता वक्वक हो सकते ने पर पिछे बैठे जिड़े दिमाग ने ओ की चौंदे ने और उस पॉलिटिक्स नो दुनिया देवेच क किद्धर नो लेके जाना चौंदे ने तमाम तरह दिया गल्ला एनिया गल्ला के तुसी सुनदे सुनदे ठक जान देओ पर गल्ला करन वाड़े नहीं ठक देए सो पहला सवाल ट्रॉम्प डेमोक्रेसी नो नफरत कर देने कारण देखो कारण देदा पता नहीं पर कैन पर ओड़ ने एस तरह दिया गल्ला कितना किते सोचड़ दे मजबूर कर दिया ने वोटर्स नो कि उनना दे डेमोक्रेसी दे परती की विचार ने दुनिया दी सब तो पुरानी डेमोक्रेसी अमेरिका दी और के देने कि डेमोक्रेसी दी शुरुआत मॉडरन वर्ल्ड दे वेच अमेरिका तो हुंदिया और अमेरिका दी तर्थी दे उत्ते ही ए गल्ला हुंदियां पहिया ने एक्सपर्ट्स पूरी दुनिया दे ए मन्दे ने कि अमेरिका दी तर्थी दे उत्ते democracy बिल्कुल edge ते आ गई है किनारे ते आ गई है सेथ बिल्कुल बिगड गई है living on the edge जिन्हों पगया जानदा ये सारे इत्माम जो theories दे निचोड ने निकड के सामने ओंदे ने so Trump दे उते एक circle लगाऊने आपा democracy दे point of view तो next question Kamala जो है एक perfect cut putli ने एक बहुत वधिया cut cut putli ने किना दी deep state दी जेड़ी मैं lobby दी गल कर रहे हैं deep state उन्हों ना देने उन्हादे हत्थाने विच खेड़ देने इस सारे बड़े बड़े leaders तक Kamala एक मतलब perfect cut putli ने उन्हादे हत्थाने विच मतलब जेड़नों कैनगे उद्धा Kamala Harris काम करंगे ये भी एक डिबेट आ और नाड़ देगल Donald Trump दी जुड़ दी है कि ओ जेड़ी lobby या deep state दी ओ ट्रम्प नू allow कर सक दी है इजाज़त दे सक दी है जितन दी ते President of America बनन दी क्योंके उन्हाने अपने मताबिक नचाना है कट पुतलियानों जे ट्रम्प परफेक्ट कट पुतली नहीं बन दे तक Kamala Harris परफेक्ट कट पुतली बन गए ने ता इस करके ओ Kamala Harris वाल चुकाव रख दे ये सारी अंगलना देखो पबलिक का स्याने केंदे ने मारन वाले दा हाथ फड़ सकते हो बोलन वाले दी जुबान ने फड़ सकते हो ता बोल दा कुछ तो लोग कहेंगे लोगों का काम है कहना सो ए कट पुतलियां दा खेड अपा अगे चल देए अगला सवाल जो रेड के विचो निकलना पे अपा मदा नहीं पाई हुई है अगला सवाल के ट्राम्प नू तुसी कितना मनाओगे के थोड़े नर्माईच आजाओ एंपते जिवे अपा कहने ना दुजे दे परती थोड़ी दया पामना रखनी सहानू भूती जिवे अपा खास करके कहते पर यह एंपती तो एक किदना रखनगे एंदे सुबानू किदना चेंज किता जावे वादढियां सदाढियां निभ्ण सिरां दे नाडें के देने न स्यारें कि जड़ियां साड़ियां आदता हुं दियां ने चढ़ना कदों तुसी बांद कर देने और खास करके इस शब्दां दे बांद जदो जहरी ले होन तब बहुत ही डुगाई तक जखम कर देने और इस जखम पर देने नहीं होने इस करके ट्रम्प नुकी में मनाओगे तुसी के इस शब्दां दे जहरी ले बांद चलाओने ब पर ट्रॉम्प की विचार रख देने मुद्ध दे जिड़ा मुद्ध है अबॉर्शन दा और नाले भी कहें देने के इक वारी कामला है रिस बन गए ना प्रेजडेंट ऑफ अमेरिका उन्हाने मुद्ध चाड़ देने कोई लौ कोई रेगॉलेशन नहीं और जिरफ सितिस्टान का डॉनल्ड ट्रॉम्प कह रहे हैं तो डॉनल्ड ट्रॉम्प देखी विचार ने यह तर टाइम दसेगा या फिर अमेरिकन्स दसनगे विकी निचोड कट देने ने निचोड कटना बहुत ज़्यादा जरूरी होंदा तो रेड का पाया हुए आपम अधानी ओएरा बीच रहें देने मैं ही मैं हूं जिन्मप कहने है न जन्डा उँचा रहे हमारा ऊवड़ा सुपा है बस मैं ही मैं हूं दूसरा कोई नहीं जमीन तो आशमान तक चारो दिशावान देवेच डॉनल्ड ट्रॉंप है होर कोई है नहीं एकस्टि नहीं करता होना चाहिए तो ए जड़ी उन्हादी सुभा दी खासियत है एदा की इलाज करोगे और ए खासियत प्रेजिडेंट आफ अमेरिका दी सुभा नो शूट कर दी है के नहीं कर दी और कल लू उन्हादी पॉलिसिस टेड़ी अपना न गियां उन्हादा फिर डिजाइन की होएगा के नहीं के नदे में जटो कोई बन जान दना प्रेजडेंट ऑफ अमेरिका या किसी भी था सी सांदा अधा प्राइम इन्ड। प्राइम निस्टर प्रेजटन तक कैन दे जड़ी कुरसी सब कुछ सिखा दे रही हैं आडे ड़े लोग सिखा दे ने महौल किअ दे इंड र future of America इस बारे ही सोचना है so इनी की इजाज़त होंदी है चाहे president होवे क्योंकि nobody is above law law तो होते कोई नहीं next सवाल जो निकरदा है do you really think Kamala is going to beat Trump? तो अनों लगदा के Kamala Harris, Donald Trump नों हरा सकते उनना दी एनी जादा मजबूत स्थिती है के Donald Trump उनना दे सामने कमजोर पैज़र एक खास सवाल है so एदे उबारे भी सोचना पढ़ेंगा and the most important जो इस वकत अबर के पूरी दुनिया दे वेट सामने आ रहे है Donald Trump and Kamala Harris दे discussions, tensions एक दुज़े दे उते remarks racism race, human race दो अलाग भी कोई race है यह भी definition मिल दी है तू उच्चा के मैं उच्चा, तू निवा के मैं निवा human race तो उते भी कोई race होंदी है असी पता नी कौन होंदे है तुसी साठे तुन निवे होंदे हो यह जिडियां गल्ला ने ने पता ने केड़े युगादियां गल्ला ने और केड़े हनेरे युग दे विच असी एधनियां गल्ला करके पॉंच सकते हैं बड़ा dangerous लगदा बड़ा अपने आप दे विच रिस्की लगदा के एधनियां गल्ला क्यों कीती हैं जान दियांने तो इस करके topic of focus in United States of America is racism and race एनुही discussion racism की हुंदिया रेस की हुंदिया और इते मार्टिन लूथर किंग जूनियर दिगा लियाद आप दिया I believe के वो दिन भी आएगा जिदो racism खत्म हो जाएगा सब नो equal opportunity होएगी सब नो बराबर समझा जाएगा एक इंसान दुझे इंसान दे बराबर है Martin Luther King I believe उनना दा ये world famous address जो उनना ने कीता सी 60s दिकाल ले ये बहुत popular है और ये इस context तो देखे जावे तक Kamala Harris support कर देने और इत्थे Kamala Harris win-win situation लाएजा देने क्योंकि ओ कहिंदे ने कि मैंता सब दी president हो सब नो इकठे लेके तुर ना मिलके लड़ांगे मिलके जितांगे तो racist एक बंदा racist है के नहीं है असी सारे इस चीज नो question करांगे जिदो racism दी गालांदिया race दी गालांदिया तो अपने आप देखे सवाल होंगा क्या मैं भी racist है और ये जवाब असी आप ही दे सकने है जे मैं racism नो feel करगा किते वी office देवेज, कार देवेज अपने आपने आपनों मैं जरा मतलब तॉन देवेज जे किल्ला है गाया It means असी racist है गया racism है असी दुझे तो अपने आपनों उच्छा समझ दे हां किल्ला नहीं है गा असी racist नहीं है Simple God So next सवाल रेड़ का पाया हुए याद रखना मदानी पाई हुई है Next सवाल US क्या हुण एन्य डिबेट्स दो बाद एन्य डिसकुशन्स दो बाद racism नो छट देगा क्योंकि ए सदियां पुराणी प्रता के ते गुलामियां ही रहिया ने एन्य ब्लैक्स नो लएके ऐसी डिसकस कर दे हां और अज भी ब्लैक वोटर्स मतलब एद्धाने ना देते जान देने और एभी क्या जान देने Kamala is not black एद्धानी अंगला मी हुं दिया ने तो होन एन्य डिसकुशन्स दो बाद जड़ी modern generation है young generation next generation है ए रीसिजम, race, ए पुराणिया अमीरी, गरीबी, उच्चा, नीमा, चुआ चूत ए छड़ देगी? Yes, छड़ देने जाए दिया क्योंकि ए तरक्की देविच रुकावटा इन्सान दी पहच्चान उदे गुना नाल होन दी है जनम दे नाल नहीं होन दी उदे करम दे नाल होन दी है करदा किया है ना, so किर्थ कर जी में साड़ी पंजाब दी तर्टी तो गुरु साहबान दा, फर्मान ओंदा किर्थ कर ते में जूल के छखो, वांड छख सो एही जिब बाबा नानक जी दिया गलना मान लाओना मेरा ख्याल सारे मसले हल हो जाना कि मेरा ख्याल की सारे दुनिया दा ख्याल ही होगा कि तुसी दूसरे दी होंद नो सविकार करोगे, दूजे नो अपने ब्राबर समझोगे, है ना क्योंकि में इशू सर्वाइवल दा है आसी मेल जूल के सर्वाइव करना इस अर्थ प्लैनेट दे उते सो एह रेसिसम ना मसला असली शब्द वड्डी रुकावट बढ़ा नेक्स्ट सवाल है निकरदा के कामला हैरिस किद्ण हराओंगे डानल्ड ट्रम्प नो क्योंकि कामला हैरिस दे उते भी एह इल्जाम लग देने कि वो यूटरंस बहुत मार देने येस और अपनी एक्सेंट भी बदल दे बेने स्पीचिस देवेच अचलब की दिखाना चाहूं देने जिदो क्या जान देने शीज नाट ब्लैक तहां एक्सेंट बदलना हो सकता है कि वो ओडियन्स दे उत्य दे वोटर्स ने उन्दे मुताबक एक्सेंट बदलते होनों उन्हों दिखान वास्ते कि मैं तो हड़े विच भी चौई मैं तो हड़े वाक नहीं भू नहीं बोल दीया तो हड़ी वाक नहीं कालबाद कर दीया It can be a reason लेकिन ऑपोनेंट का ऒू चढदेने उगे अंदर ने जी accent बदब देने बढ़िया यू-turns भी मारिया ने विचारा नू लेके भी policies नू लेके भी क्योंकि Biden administration दे उते इल्जाम लग देने So इना सब गल्तियां इना सब कमजोरियां दी background दे वेच उट Trump नू कि मैं हरा सकते ने That is a million dollar question So इस दू लेके जपा अगे तुरिये That Donald Trump दे Background दे विच भी बहुत कुछ है तिदे उते पूरे programs हो सकते ने पूरे episodes हो सकते और पूरे discussions होंदियां Newspapers परे पहने Magazins परे पहने There are so many things Case pending ने कुछ फैसले pending रखे कर ने Elections तो बाद वारे So दोनों पार्टीस दे विच कम्यावी ने खूबियावी ने दोवें कैंडिडेट्स दे विच कम्यावी ने खूबियावी ने और Politics means Division जो आज कल दी है पाड़ो ते राज करो Divide and rule वह वाड़ी गाल ते पता ना लगण दे हो किसी डिवाइड कर देता है ते रूल कर दे पाया Politics means Division Divide करो लो कट्थे ना होन दे जो कट्थे होगे फिर ते करांती होगे कट्थे होना ही करांती करांती नहीं होन देनी तोड़ के रखना है So दोवें पार्टीस दे विचे खुबीया ते कमिया ने के कैंडेडीटस नो जोड़े है जानता है तोड़े भी जानता है ते horse trading भी हुंदे ये है ना खरिदो फरोगत ते पूरी दुनिया चुन दी है कोई अमेरिका दी तर्तिड़ी दे होते है कोई नवीगाल नहीं है की हर थाद रोते चीजां चल दियाने so this point also is very much important कि दो में पार्टियां अपनियां खूबियां भी रख दियाने अपनियां अपनियां कमियां भी खामियां भी रख दियाने तो वोटर से किदर डिसाइड करनगे जाना किदर है so next सवाल है मुड के ओन देट, डिबेट, कामला हैरिस ने टॉनल्ड ट्रम्प नो डिबेट विच हरा देता, यह mostly लोग एही केंदे, तो जो सेकंड डिबेट वास्ते चैलेंज की तैसी एनन दे उते 23rd October नो, वो केंदे ने मिस्टेक है, हो सकता है, ट्रम्प पारी पैजान, जो कामला है ट्रम्प नो अपनी फुटिंग वास्ते अपनी तरती होर तलाशनी पैणे है, क्योंकि ट्रम्प दर स्पेस लेगे ने कामला हैरिस, और ट्रम्प को स्पेस नहीं बचिया, पॉलिटिकल स्पेस, उनो पॉलिटिकल स्पेस दुबारा किता हासल किता जाए, ट्रम्प एदे वास्ते जदो जहद कर रहे ने, और क्योंकि जाल विचाया सी, गल्लादा कमाला ने, ट्रैप विचाया सी, उदे विच फस गए, और ही अटेक मार देता, कमाला हैरिस ने, और उन दे ही, डिफेंसिव मोड दे हो गए, डॉनल्ड ट्रम्प क्योंकि उनने बचना सी, सर्वाइव करना सी, इस डिबेट दे विच इस करके, और डिफेंसिव मोड दे होते, खिड दे रहे, serious, एक खास तरह दे मूड दे विच, औ कमाला हैरिस ने, that is the plus point to her, so ए सब चीजां, जो अपने डिसकस करने बैठ दे हैं, आप देख दे हैं, कि ट्रम्प ने अपनी डिफेंस वेच की किता, चैलेंज करने लग पड़े, कमाला हैरिस ने, चनौतियां देने लग पड़े, ठीका, और अपने उपीनिन दो वदा केंदेने, हिटलर वाली गाल आ गई ना, कि एक चूट नो दास वार, रिपीट करो, उस सच लग दा है, मतलब जे सब नो एंडॉर्समेंट, हिटलर तो भी लेनी पवेतासी, जरूर ले लेनी हैं, क्योंके पॉलिटिकली सब फायदा हो रहे हैं, इस करके, ओ अपने उपीन खिंडा के राख देता, खलेर के राख देता, ट्रम्प दी सोचन, बाइडन ने कर सके, एक कमाल, जो कमला हैरिस ने करके दिखा देता, और इस चीज़ नो डेमोकरेट्स केंदेने, एक नमी रूफ, एक नमी जान फूख देती हैं, उन्ना ने पार्टी दे, विच्छ, पा कमाला दे कैंपेइन एक सोच दिया है, कि एक एक एद्धान दा इशु हुआ, जिदे हुटे, जित हासिल कीती जा सक दिया, शुरुआते चासी इमिग्रेशन दे गल कीती है, और उसनो दिमाग हीच रखना है, क्योंकि दाट इस देमोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, ट बाइडन रिलाक्सेशन देना चांदेने, ट्रॉम्प रिलाक्सेशन नहीं देना चांदे, और बाइडन दी विचारतारा कैरी करदेने, कमाला हैरिस, कमाला रिलाक्सेशन देना चांदेने, हाक दे विच खडदेने परवासियां दे, ट्रॉम्प रिलाक्सेशन नहीं देन कर रहे ने और हो कहें देने के एकॉनमी बारे कोईडा कैंडिडेट किनी क्लारिटी देना लाँदा है अपनियों पॉलिसिस नो लाएके यह सब तो ज्यादा इंपॉर्टेंट गाला है और असी उस बेस्ते होते ही डिसाइड कर सकते हैं कि आसी कामला हैरिस वाला या असी मॉयला एकॉनमी हिली पई है हो सकता है एक ट्रॉंप दे फेवरिच जावे एक्सपर्ट्स मन देने बट कामला हैरिस जितना अड्रेस कर देने एकॉनमी नो लेके और कुछ दिन पहला होना ने वाक वाक इंटर्व्यूस दे विच भी टीवी चैनल्स दे उते गाल कीती है ऑपर्चुनटी एकॉनमी दे गाल कर देने सो ओ किते न किते डॉनल्ड ट्रप दे उते हावी पेंदे हुए सारी गेम अपने बल लेके चले जान देने और लोकां दा ट्रस्ट जादा कामला हैरिस दे हो जान दा एकॉनमी दे पॉइंट ऑफ यू देनाल एकॉनमी दा अलिमेंट कामला हैरिस दे हाक विच जा रहा दिखाई दे रहा है फिल हाल सो कामला हैरिस दे स्ट्रेंट्स है गियाने मजबूतिया है गियाने उनना दे विच बहुत ज़ादा मजबूत पॉइंट ने बहुत अच्छे बुलारे ने जो बहूत अच्छे ऑरेटर ने。 और पब्लिक नू समाईदेने, पब्लिक नू रिप्रेजेंद कार देने, मिडल् क्लासस् काृप्लिए, दिया दिया प्राब्लम्स नू समाईदेने। मतलब तमाम तरह नू अमेरिकन कल् convince नू समाईदेने और उदे वेच इंडियन कल्चर दे भी कितना किते गोण लेके आंदेने सब तो बड़ा गोण जी अपा पहला गाल कीती एंपती दुझे दे प्रती सहान भूती सद पावना रखनी दुझे दे दर्द नू अपना दर्द समझना दुझे दर्द महसूस करना तुझे दर्द एचीज इंडियन कल्चर तो उपर्मोट करना दी कोशिच कर देने और कितना किते डॉनल्ड ट्राम्प उननों तंस भी कर देने के एंडियन वैल्यूज नो पर्मोट कर रहे हैं खैर नाओ अपना जिस गाल दे उते गाल कर रहे हैं वे यह कि वोटर्स उनना दियां मजबूत ऐलिमेंट्स दियां सारी डिटेल्स नो जान देने पर नाल दिना जो टैलीविजन दे उते इंटर्व्यूज ने टैलीवाइज इंटर्व्यूज विखाई दियाने कितने कुछ पॉइंट्स वीक दिखाई दिन देने बट तो टैलीविजन दिया इंटर्व्यूज ने कई होर भी पक हो सकते ने शूटिंग पक, एडिटिंग पक, ट्रीटमेंट पक, कॉंसेप्ट पक, डाइरक्टोरियल पक, बड़े पक ने हो क्यों टैलीविजन प्रोग्राम ने तो टैलीविजन दिया इंटर्व्यूज पर में कुछ भी कहने पर अमेरिकंज उनना दे विचारा ना जितना सैमत हो रहे ने दे दे डिट प्रॉइंट पर कमाला हैरी नव एक के जिच पॉइंट बार्डर इस्विस ना हो ओन दा है मैक्सिको बार्डर उत्ते पी ट्रम्प जान देने फेर ऊस्तर बाद तो रिंद पी जान देने और बार्डर दे उते हैं जड़े लीगल, इलीगल इमिग्रेंट्स ने उन्हां था ओना और ट्रॉंप दा और ट्रॉंप दे टीम दा कहना कि इस ते नाल अमेरिका दे विच विच वाज सकता है क्योंकि इलीगल तरीके नाल ओई आउन गे जड़े क्रिमिनल्स ने और वैसे इमिग्रेंट्स आ जा जान दे ने अपनी फैमिली अपने बच्चें दे नाल ता अमेरिका दी एकॉनमें दे उते बोज वदेगा ये तमाम तरह देंगलना तो बार्डर दे इश्यू एड इमिग्रेशन दे इश्यू खास इंपॉर्टेंट ने इजना इलेक्शन दे इस वकद स्टार वार्स बढ़िया हुए पूरी दुनिया दे विच येस आई रिपीट स्टार वार्स कमला है रिस जैलन संकी नों मिल दे ने जो युक्रेन दे प्रेजिडेंट ने वाई वाइट हाउस दे विच वाई क्योंकि जो अमेरिका सपोर्ट कर रहा है युक्रेन वार दे विच ओ सारा जो ग्लेबल इशु वा बॉर्ड इशु वा ओ ट्रांसफर करना ना किना नो कमाला है रिस नो जे ओ बंदे ने प्रेजिडेंट अफ अमेरिका युक्य इस वकिते वाईस प्रेजिडेंट ने शी इस रॉनिंग वाईट हाउस नो ओना नो ओ सारिया प हैंड ओवर करने ना इस करके जैलेंसंग की नल मुलाकाथ जरूरी है और वो मुलाकाथ होई है नाओ और मुलाकात तो बात सिट्टे की निकरनगे यह ते कोई चानदा नहीं यह थे सिट्टे वो तो सामने ओनगे जो कमाला है इस प्रेजिडेंट आफ अमेरिका पढ़ बे मैं रश्या दे अंदर तक जाके हिट का सका और अधी परमेशन मांग रहे हैं और अमेरिका वलों अधी परमेशन नहीं दिती जा रही और जो अमेरिका दी इंटेलिजन्स हा वो एक एरी आग यह जे परमेशन दिती गई ता वार बहुत अग्गे तक बाद सकती है और कि मैं इस वार नो continue करना अगले साल तक और उधे रिजल्ट्स लेके होने ने मेरी प्लान भी है मैंनों लॉंग रेज वैपन्स चाहिए देने पर अमेरिकारी इंटेलिजेंस केंदी है नो पर्मेशन नहीं देनी चाहिए दी क्योंकि ये वार होड़ जादा डिजास्ट्रस हो सक दिया और इस वकित जैलेंच संग की अपनी स्टार पावर गवाज चुके ने लोग का देवेच क्योंकि किसे वक्त उन्हान ने एक सीरियल काम कीता जेदे गाल ने छाड़ीमान सिकता हो抜़ए रही वह यो सीरियल दे हीरो ऋअसल फोड़ा हीरो हो रियल लाइफ दे मिच अधर कोई हो री तरानधियं स्धितियां हON दियाने ड्रामा ता इक स्क्रिप्ट है तो तो ड्रामा वक्री गाल हो घई पर जब रिएल लाइफ शो हो तो दो देखो एप बचकाना हरकता एक्सपर्ट्स कें देने एप बचकाना हरकता सूट नहीं कर देने एक प्रेजिनेट नो और वी युक्रेट और वी इस देती दे जदो दो साल तो जादा वार नो हो गए ने युशुड बी मैक्चिओर एनफ के इनो हींडल के में करने तो हडी आर्मी दी संख्या काट रही है हत्यार तो हडी को है नहीं तो हडी आर्मी दे होंसल पस्त ने इस वकत क्योंकि इननी जादा आर्मी है नहीं तो इसी अमेरिका दे सिर्दे उते चल दे पायो करना की चौन दे और उदर रश्या, चाइना, नौर्थ कोरिया, एरान वही सिर्दर्दी बढ़े होई ने अमेरिका दे यॉनाइटे स्टेट्स ओफ अमेरिका ने कि इस वार नो जादा डीप ना लेके जाओ बट आसी देख दे हां के रश्या दा साथ दे रहा है चाइना कुछ इक टेकनोलजी डिवैल्प करने वेच इरान पेज रहा है मिजाइल रश्यान नॉर्थ खोरिया भी नाल सपोर्ट कर रहे है जिननी भी कर सकता है और इस वकत पुतिन एक गह रहे हैं कि जे मेरे उते कोई ऐसा देश मेरे देश दे उते हमला करता जिदे को न्यूक्लियर पावर है गी हा ता बैनों पूरी वर्ड एड्मिस्ट्रेशन, पूरी वर्ड दे लीडर्स, पूरी वर्ड दे देश इस गाल्दी पर्मिशन दे दिन कि मैं भी न्यूक्लियर हत्यारा ना इस्तेमाल कर सका। टेंजर्स सिचुईशन और जैलन संकी कहन देने है कि युनाइटेड नेशन देवेच कि पुतिन देगे गोड़े नहीं टेकने है या पुतिन देनाल समझाथा नहीं करना या जो गाल होगी मेरे टैन पॉइंट्स देड़े में रखे होई नहीं यूक्रेन वन्मा उना और वाइस असी पुतिन नूँ एक पॉलिटिकल स्पेस दे रहे हा वार नूँ होर अगए लेके जाड़ वासते है और उदर पुतिन नूट्लियर वैपन सी परमिशन मंग दे पैने है तो ये मतलब है बचपना या बचकाना अपा की कहांगे इत एक वार क्राइम हा इंटर ने और इना पैसा इस पठी दे वेच पाया जा रहे हा अगणू होर मचान वासते एक पैसा जे सारे इंसानियत दे पले दे वासते खर्चा जावे ते दुनिया के नी खुबसूरत हो जवे ना गरीबी होई ना पुक्मरी होई ना बेमारी होई यूटूपिया बन जवे सा मर्जी हाल होई आई टैम्ट के अगए तो इस तरह दी सोच दे ना लासी किते तक जा सकते हैं और इंटरनेशनल लौ दीजी अपा गल कर दे आता है अधर भी एक वार क्राइम चलता पे इसराइल दे वेच एक लोकानू जो मारंदी लट लग गई है इना लोकानू इस लट तो इना दा छुटकारा की में करवाया जाए ठीक है ना एक समूहिक हद्ध आ है यह जो गाजा दे विच हो रही है और हुन लेबनान दे विच शुरू हो चुक गया है और युनाइटे नेशनल लगातार कहरे हैं लेबनान सेकंड गाजा बन सकता है और उसानू बढ़न न support है United States of America और कितने किते एक्सपर्ट से कहने ने कि इसराइल serves the interest of United States foreign policy जो दुनिया ने विच अमेरिका अपनी domination रखना चाहना है अपने अपनों तगड़ा रखना चाहना है दुजया नों अपने थले लाकर रखना चाहना है वो अधी foreign policy है और उस policy नो बहुत बाखुबी निबा रहे है इसराइल, इसराइल मदद कर रहे है United Nations से and a total diplomatic का diplomacy यूज हो रही है एक पासे तुसी गल कर दे हो लोग मारे जा रहे हैं ने उनने उसाहयता मिलनी चाही दी है बिमारिया फैल रहे हैं ने एकसिदेशन होनी चाही दी है एक अधो स्टाप करोगे और दुझे वसे तुसी हथियार भी दे रहे हो पैसा भी दे रहे हो एक अधो तक चल लेगा इस इस टू बककट थियूरी उदर भी थे उदर भी जाना कित रह पला था है दसो ना दो किष्थियां था सबार स्याने के अधे ने डुप जानता है एक को किष्थी दे चड़ोगे ताही तरोगे उन्हें केडी किष्थी दे चड़ना है मदद करनी है या तबाही करनी है सोच लेना चाहीद है पर दो में पासे दो तारी तलवार वाकन हर पासियों कट दे पहने so बाइडन जानदे जानदे इसनों स्टॉप करना चौन दे ले क्योंकि एक्की दिना दा सीज़ फायर हो जाना चाहिए एक प्रपोजल है पर दोवे तिरा नहीं मन दियां पहिए ना हेजबुला, हमास, ना इसराइल, नेतन याहुए नहीं मन दे पहिए बट एक की दिना दी सीज़ फायर दा प्रपोजल है और बाइडन इस दे उते कारवाई करना चाहन देने क्योंके समा कटदा जा रहे है ना उनना दी प्रेजिडेंट शेप दा जांदे जांदे कुछ तमाका करना चाहन देने वर्ड पॉलिटिक्स देविज तमाके तो साधी मुराद है या कुछ एद्धा दी गल जीडी लोग याद रखन के बाइडन जाब ने जांदे जांदे लड़ाई रखवा देती सीज़ फायर करवा देती जो तकरीबन एक साल तो चाल रही है तो इस टोटली इंटर्नल पॉलिटिक्स बट लोग का नी जांदे जा रही है सीवेलियन्स मन रहे है एं मर दे होई सीवेलियन्स एंदानों तुस्री किसना जस्टिफाई करोगे एं वार बिलकुल ठीक है बच्चे मर रहे है सीवेलियन्स दी डेथ हो रही है और ओ ट्रूप्स ओ वर्कर्स रेस्क्यू वर्कर्स टीम्स ओ भी मर रही है इस्राइल दी मिलिटरी लगातार बॉम्बिंग कर रही है लेबनान दे होते और इस्राइल एक क्लाइम कर दा के मेरी इंटेलिजन्स दे मताबिक मैं हमास दे होते है हजबुला दे होते मार दा प्या बट पब्लिक दे विच बं फट दे पे ने पब्लिक मर दी पई है और मिजाईला ने थोड़ा देखना है हजबुला दा बंदा है के हमास दा बंदा है ने तो फटना इस, फटना एड कि डोना ना ने मेजायला ने तो फटना या फ़या था और योपोर्टन खेल के साल एही आएगी human rights human rights human rights एक इंसान दुझे इंसान दे human rights दा कान करदा है एक देश दुझे देश दे human rights दा कान करदा है और इस सदियां तो चले आ रहे है और जिन्ने भी साथे पवित्र गरंथ ने हैं और सारे human rights दी ही गल करदे नेको कि सारे कुदरत दे पैदा कीते हुए जीव ने, सारे कुदरत दे जनम देते हुए जीव जन्तु ने, इस सारी यां गलना मुड कदीम तो तुरियां आ रही हैं, ते जंगा में मुड कदीम तो तुरियां आ रही हैं, ते जंगा में मुड कदीम तो तुरियां आ रही है So next is Middle East क्योंकि Middle East दे विचे वार हो रही है Middle East किन्ना के दूर है एक बहुत वड़ी वार तो क्योंकि ए इसराइल, हमास, हेजबुल्ला, एरान एना तो की खत्रा है पूरी इनसानियत नो Middle East दी वार किते तक पहुंचेगी एदा सेख किते तक पहुंचेगा एक फुल स्केल युद्ध बन सकता United Nations बार बार कह रही है बास आजाओ तर नो ओधर पुतिन वेस्टरन वर्ड नो तमकी दे रहेने अगनल ना खिड़ो नुकलिर वेपन्स में इस्तेमाल कर लेने एदर United Nations हम जाना दी कोशिश कर रहेने इसराइल नो हमास नो हजब बस करो लोग मर रहने एव और होर किते भी पहुंच गई तब पूरी दुनिया पूरी इनसानियत वास्ते खत्रा पैदा हो सकता बट लो नेतन याहू पावर फुल ने पर उचौन्दे की ने अपड़ी पावर ना इस्तेमाल कर दे के मेंने हेजबॉला, हमास उन्हों असी सिर्फ मिलिटेंट नहीं कह सकते लेबिनाउन देई पाल लेमेट देविच उन्हा कोल तेरा सीटा ने एक जबरदस पॉलिटिकल पार्टी है एवी पाकसान देखना पैरा सो ए जो कुल मिला के लोग मर रहे ने एदा इल्जाम इस्राइल ते भी जान दा हमास, हैजबॉला, फिलिस्ते दमाम उन्हों लोग का दे जान दा है जो लोग का नो मारं दे सिम्ने बार उन्हेदे विच्छों निकलना किया 21 देजदा सीज़ फायर करन दे जो कोशिश कीती जा रही है उदेज काम या भी मिलेगी या नहीं मिलेगी ये ते और वाला वक्त दसेगा पर जिव जिव आसी वाइलेंस करांगे, हिंसा करांगे उदे विच्छों हिंसा ही निकलेगी हिंसा दा जवाब हिंसानाल दवाँगे तो किते भी गल खतम नहीं होएगी एट दा जवाब जो पत्थरनाल दिता जावे तो पूरी दुनिया तबाह हो सकते या जरूरी है कि टेबल दे बैठके सारी गल बात कीती जाए समवाद रजिया जाए और किसे नतीजे ते पहुंचिया जाए सो नतीजे ते मसलियां दे पहुंचन वासते हर देश दे विच डिबेट्स चल दियाने हर देश दे विच गल लाम बाता हों दियाने और पारत देविच जो सब तो important debate चल रही है इस वक्त तब इस त्रियां दी safety क्योंकि जो कलकता देविच होया उस lady doctor देनार उस दो बाद महौल बहुत पख्या होया और इस त्रियां दी safety, ladies दी safety इस नो priority दिती जारी है पहला भी दिती जारी, उन भी दिती जारी पर गल की है कि cases ने ने courts उन्या नहीं है गिया, judges नहीं है गिया ओटा दी कमी, judges दी कमी, fast track courts होनी है चाहिए दियाने हैगी हम इने पर उननी गिंटी च नहीं तो इस problem नाल government of India किद्दा नजिट्थे ये फटा फट लगातार फैसले हो जारी, क्योंकि जे justice delayed means justice denied, इह भी क्या जानता है and justice hurried means justice buried, ये समय तो पहला, मतलब पूरा समय लह के process ने विच फैसले होने चाहिए देने, ये समय तो पहला ही किसे गल करके, ये फैसला होग या evidence नहीं है law दे विच या गवा नहीं हैंगे, तफिरो तुसी इंसाफ नो दफन कर देंदे ते जो बहुत जादा देड लग जान दे, तफिरो मतलब है कि इंसाफ नहीं मिड़े या, क्योंकि जिन्दा नो इंसाफ समय ते मिलना कर रही है कि कितना courts दे गिंती वदे, judges दे गिंती वदे, या courts दे सिस्टम एदा ना कीता जावे, fast track, जो ये ladies दे प्रती, जुल्म हों देने, उना दे नाड, बद्सलुकियां हों देने, और एदा दे crime हों देने, उना दे रोक थाम किता कीती जावे, ओ, cases दे फैसले की ने किते जाएं, और ज़रूरी जो law दे विच तबदीलियां ने उकिता कीती जाएं, और देखे जावे ते woman empowerment दा जो इस subject है, ये पूरी दुनिया दा सांजा सबजेक्ट है, जिवे climate change दा सबजेक्ट, पूरी दुनिया दा सांजा सबजेक्ट है, सो तुसी की विचार रख दे इनना सारे मुद्यान दे उत्ते और होर भी दिड़े दुनिया दे मसले ने उना दे उत्ते, सानों जरूर इन बॉक्स करो अपने विचार, और साड़ा चैनल पंजाब मेल USA TV सब्सक्राइब करो, इंडिया इंटरनेशनल, मैहा संजीव याश्खना, सास्रीकार